तो चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं अपना organic chemistry का लेक्चर नंबर टू। अभी तक मैंने दो पेजेस लगभग डिस्कस कर लिया है। आ, उसका वीडियो का लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। आज हम लोग जहाँ से लास्ट क्लास में लास्ट लेक्चर में खत्म करा था, आज हम लोग लगभग उसी के नेक्स्ट टॉपिक से शुरू करने वाले हैं। और शुरुआत होगा हमारा आज टाइप्स ऑफ organic compound से। तो इसमें आपको जितने भी टाइप्स पढ़ने हैं यहाँ पे वो मेंशन्ड है। देखते हैं हमें क्या-क्या टाइप्स यहाँ पर देखने हैं। तो एक तो हो गया आपका फर्स्ट नंबर जिसमें हाइड्रोकार्बन हो गया। अभी तक मैंने आपको बताया ना, जहां जहां पर आपको carbon प्लस हाइड्रोजन दिख जाए साथ में एक कंपाउंड में, तो ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग हाइड्रोकार्बन्स बोलते हैं। ये तो आपको भी पता होगा, अभी हमने डिस्कस कर लिया है इसको। अच्छा, हाइड्रोकार्बन्स के तीन कैटेगरीज होते हैं, alkanes, alkenes, alkynes. Alkanes, alkenes, alkynes. Alkanes का मतलब हो जाएगा, आप साइड में इसको चाहें तो अपने बुक में मार्क कर सकते हैं, मेरे पास लिखने का स्पेस थोड़ा कम है इधर, तो मैं इसको लिख लिख के इरेज करता रहूँगा, तो आप इसको मार्क करते जाइए। अल्केन्स आपको जहाँ पर भी दिखे दिमाग में क्या लाना है, single बॉन्ड। आपको अल्कीन्स कहीं पे भी दिख जाए तो दिमाग में क्या लाना है, डबल बॉन्ड। और आपको इसी तरह से एल्काइंस कहीं भी दिख जाए, A L K Y N E S, तो एल्काइंस में आप बोलेंगे triple बॉन्ड, है ना। तो यहाँ पर एक एक इनका स्ट्रक्चर दे रखा है इन्होंने। देखो यहाँ पे हमारे पास दोनों carbon के बीच में single बॉन्ड है, यहाँ पे दोनों carbon के बीच में डबल बॉन्ड है, और तीसरे केस में दोनों carbon के साथ triple बॉन्ड है। वो तीसरा वाला थोड़ा सा मेंशन नहीं है क्लियरली, तो देखो वो कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। और एक एक एग्जाम्पल भी है यहाँ पर, एक एक एग्जाम्पल है। तो इन एग्जाम्पल्स को थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इसको मैं इरेज कर दे रहा हूं, मैं उम्मीद करूँगा यहाँ तक आपने अपने कॉपी में, और याद रहे मैं बार बार बोलूँगा नोट्स बनाने में टाइम वेस्ट नहीं करना है, जो करेंगे हम लोग बुक से ही पढ़ लेंगे। तो ये जो इथेन, इथीन और इथाइन देखे यहाँ पे, इथेन, इथीन, सॉरी यहाँ पे इथीन और इथाइन बनाया हुआ है ना, इसको हम लोग देखते हैं कैसे। तो देखो जब भी आपको अल्केन्स बनाना हो, अल्केन्स बनाना हो तो मैंने आपको बोला अल्केन्स का मतलब होता है single बॉन्ड। अच्छा, ये single बॉन्ड क्या सिग्निफाई कर रहा है? ये single बॉन्ड ये सिग्निफाई कर रहा है कि आपको हर जगह single बॉन्ड ही रखना, कहीं डबल बॉन्ड नहीं, और हर जगह मतलब carbon और carbon के बीच में। याद रहे carbon और हाइड्रोजन के बीच में कभी भी डबल बॉन्ड नहीं आएगा। यानी कि ये जो क्राइटेरिया है single बॉन्ड, डबल बॉन्ड और triple बॉन्ड का, ये सिर्फ और सिर्फ दो carbon के बीच में ही यूज करेंगे, है ना। और एक बात फिक्स कर लेंगे कि जो carbon और हाइड्रोजन होगा उनके बीच में single बॉन्ड ही होता है। तो चलो अल्केन्स में हम लोग देखते हैं। तो आ, मैंने बोला carbon carbon के बीच में आ, आ, हम लोग लगाते हैं single बॉन्ड। अच्छा, एक कैटेगरी और मैं लिख देना चाहूँगा, जैसे पहले इसको लिख लो फिर हम लोग इसको लिखेंगे। जैसे मेरे पास यहाँ पर अगर मैं लिखूं नंबर ऑफ carbon atom.
और यहाँ पर इनका मैं नेम लिखूं कि एट दी एंड हम लोग एंड में एंड नेम बोल दो इसको, एंड में क्या जोड़ेंगे, है ना। तो अगर एक carbon है, सॉरी एंड नेम नहीं ना, शुरुआत वाला नेम, एक carbon है तो मेथ बोलेंगे, एम ई टी एच, दो carbon है तो ई टी एच एथ, तीन carbon है तो मेथ इथ, तीन के लिए प्रॉप, चार है तो चार carbon के लिए हम लोग लिखेंगे ब्यूट, अगर पांच carbon है मेरे पास तो लिखेंगे पेंट, अगर छह carbon है तो इसके लिए लिखेंगे हम लोग हेक्स, अगर सात carbon है इसके लिए लिखेंगे हम लोग हेप्ट। तो देखो इतना ही carbon का कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लोग जान लें तो देखो ये थोड़ा सा देख लो, सात के लिए हेप्ट लिखा है ना, थोड़ा सा राइटिंग स्पेस कम है, मैनेज करो, है ना। तो इतने ही carbon को हमें देखना है। अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसको अपने बुक में ही साइड में नोट कर लेंगे और मैं बार बार रिपीट करके याद दिलवाऊंगा, है ना। एक carbon है meth eth prop but pent hex hept, meth eth prop but pent hex hept. अगर कहीं एक carbon दिखे तो नाम क्या, शुरुआत का नाम क्या होगा, मेथ, दो के लिए एथ, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, सिक्स के लिए हेक्स और सात carbon के लिए हेप्ट। ठीक है, इसको आप अगर नोट डाउन कर चुके हैं तो मैं इसको मिटा देता हूं। ठीक है, अगर मैंने नोट डाउन करने से पहले मिटा दिया तो थोड़ा सा आप वीडियो आगे कर लेना, है ना। चलो, तो यहां पर आपको दिख रहा होगा ना क्या लिखा हुआ है, ईथेन, उसके बाद इथीन, उसके बाद इथाइन। तो मैंने सिखाया ना दो carbon के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, एथ यूज करते हैं। तो ये जो एग्जाम्पल इन्होंने ले रखा है इसमें दो carbon हर केस में लगा हुआ है। देखो तो पहला carbon ये, दूसरा carbon ये, है ना। चलिए अब हम लोग वापस अपने टॉपिक पे आते हैं, जिसमें हमने अल्केन्स में क्या समझा, single बॉन्ड। और अल्केन्स में कौन सा अल्केन बना रहे हैं, यहाँ पर ये लोग इथेन बना रहे हैं। इथेन, इथेन का मतलब कितने carbon एटम्स, तो आप लिखेंगे दो carbon के एटम्स। अच्छा, क्योंकि ये इथेन है तो एन वर्ड जो है ये अल्केन से आता है, है ना। तो एन वर्ड आया अल्केन से, इथेन है यानी कि दो carbon है, तो चलो पहले एक carbon और दूसरा carbon, क्योंकि इथ के बाद क्या आ गया एन, और ये एन क्या रिप्रेजेंट करता है, अल्केन्स को, है ना। जैसे ये अल्केन्स है तो इसमें से एन वर्ड एंड में लगेगा, अल्कीन्स है तो ईन वर्ड एंड में लगेगा, अल्काइन्स है तो आइन वर्ड एंड में लगेगा। जैसे आप देखिए यहाँ पे ये जो एग्जाम्पल इन्होंने यहाँ पर लिया हुआ है, इसमें देखते हैं एन इन आइन कैसे लग रहा है। देखो तो यहाँ पे एन लगा हुआ है ना, तो यहाँ पर भी इथेन एन लगा हुआ है। इसी तरह से यहाँ अल्कीन बनाना था तो देखो यहाँ पर इथीन लिखा हुआ है, और एल्काइन बनाना था तो यहाँ इथाइन लिखा हुआ है, है ना। ये धीरे धीरे करके क्लियर हो जाएगा।
तो carbon और carbon, अच्छा चूंकि ये इथेन है तो नाम तोड़ लेंगे एथ और एन। एथ का मतलब दो carbon, तो दो carbon लगा दिया, और एन का मतलब दोनों carbon के बीच में single बॉन्ड, है ना। मैंने सिखाया था carbon को स्टेबल करने के लिए चारों तरफ उसके चार बॉन्ड टोटल गिन के लगा दो, नहीं है जैसे carbon carbon के बीच में यहाँ single बॉन्ड है। चलो इस वाले carbon पे बात करते हैं, अ, पहले वाले carbon पे। तो पहले वाले carbon के, carbon के पास राइट साइड में एक बॉन्ड है, तो आप क्या करेंगे, तीनों साइड में एक एक बॉन्ड लगा देंगे, स्टेबल हो गया। तीनों साइड वाले ऊपर नीचे लेफ्ट राइट टोटल चार गिन के काउंट कर लो ना। अच्छा राइट साइड वाले में भी देखो ये बीच में एक single बॉन्ड है, अब आप क्या करेंगे, टोटल चार बॉन्ड चाहिए तो एक लगा दिया, दो लगा दिया, तीन लगा दिया, दोनों carbon के पास कितने हो गए, चार चार बॉन्ड हो गए। अच्छा जो स्पेस बच रहा है यहां पर आप लिखेंगे हाइड्रोजन, because इस बॉन्ड के दूसरे तरफ जो हम लोग एलिमेंट लगाएंगे ना वो हमारा हाइड्रोजन होगा, ठीक है। तो इसको हम लोग शॉर्ट में क्या लिखेंगे, देखो तो इधर सी एच थ्री था, इसको मैंने लिखा सी एच थ्री। अच्छा इधर भी तो था, देखो सी एच थ्री, इसको भी हम लोग लिखेंगे सी एच थ्री और बीच में लगा दिया हमने single बॉन्ड। Single बॉन्ड क्यों लगाया, because ये इथेन था, इथेन में एंड का नाम जो है एन है, एन का मतलब अल्केन। इसी तरह से इथीन में इन का मतलब अल्कीन और इथाइन में इन का मतलब इथाइन एंड सो ऑन, ठीक है। तो आप जैसे अल्केन्स बनाना चाहो तो मीथेन बनाओ, इथेन बनाओ, प्रोपेन बनाओ, पेंटेन बनाओ, हेक्सेन बनाओ, हेप्टेन बनाओ। अल्कीन बनाना हो तो मिथाइन, सॉरी मीथीन नहीं बनाना पहला वाला, क्योंकि दो carbon का जरूरत होगा ना, बीच में डबल बॉन्ड चाहिए तो। तो क्या क्या बना सकते हो, मैथ मीथीन छोड़ दिया तो ethene, propene, butene, pentene, hexene, heptene. इसी तरह से आ, आइंस बनाना हो, अल्काइंस बनाना हो, यानी कि triple बॉन्ड वाला, तो क्या लिखेंगे, इसमें भी आपका आ, मीथाइन नहीं बनेगा, इथाइन बनेगा, प्रोपाइन बनेगा, ब्यूटाइन बनेगा, पेंटाइन बनेगा, हेक्साइन बनेगा और हेप्टाइन बनेगा, है ना। तो ये था अल्केन्स और अल्कीन्स का। अब डिपेंड करता है आप कितने carbon लगा रहे हो। जैसे मैंने आपको बोला कि आपको एक अल्केन बनाना है, चलो मैं इसको मिटाता हूं और यहां पर इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं, बिकॉज ये चैप्टर में आपको बहुत काम आने वाला है। जैसे मैंने बोला कि आपको बनाना है, चलो एक अल्केन, स्टेप बाय स्टेप समझना है, एक अल्केन बनाना है तो आप पूछेंगे सर कौन सा अल्केन, तो मैं बोलूंगा चलो आपको बनाना है ब्यूटेन। तो इसका स्ट्रक्चर बनाना हमें सीखना है जो कि आगे काम आने वाला है। स्ट्रक्चर इसका कैसे बनेगा, तो स्ट्रक्चर बनाने के लिए देखो इस नाम को ब्यूटेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो, पहला है ब्यूट और उसके बाद है एन। अच्छा ब्यूट का मतलब क्या कि टोटल हमारे पास चार carbon है, और एन का मतलब क्या कि ये अल्केन है।
अल्केन। और अल्केन का मतलब क्या कि हमें carbon और carbon के बीच में single बॉन्ड का ही यूज करना है। तो चलो पहले चार carbon जो हमने यूज करना है यहाँ पे उसको लिख दो, carbon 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 carbon. चूंकि ये एक अल्केन है तो यहाँ पे आपको हर जगह single बॉन्ड लगाना है। चलो हर carbon के बीच में single बॉन्ड लगा दिया। अब जैसा मैंने आपको सिखाया था, क्या करेंगे ना कि एक carbon के पास टोटल चार बॉन्ड होने चाहिए, है ना। तो देखो पहले वाले carbon के पास राइट साइड में एक बॉन्ड, दूसरा, तीसरा, चौथा। इस वाले carbon के पास, दूसरे नंबर वाले carbon के पास लेफ्ट और राइट में एक एक बॉन्ड, ऊपर और नीचे एक एक बॉन्ड लगा दिया। इसके बाद ये तीसरे वाले carbon के पास लेफ्ट राइट में एक एक बॉन्ड, तो ऊपर एक एक लगा दिया, चार हो जा रहा है ना। अच्छा, इसी तरह से ये एंड वाले carbon में लेफ्ट में एक बॉन्ड, दूसरा, तीसरा, चौथा, और हर जगह आपने लगा दिया यहाँ पे ऐसे करके हाइड्रोजन, कुछ ऐसे। अच्छा, इसको इन शॉर्ट हम लोग और क्या लिख सकते हैं, है ना। इन शॉर्ट देखो, ये था मेरा सी एच थ्री, तो इसके बदले पहले मैंने लिख दिया सी एच थ्री, उसके बाद single बॉन्ड। अच्छा, ये था मेरा सी एच टू, इसी तरह से हम लोग इसको सी एच टू लिख देंगे, और इसके बगल में भी मेरा था ये सी एच टू, इसको भी आप लिखेंगे सी एच टू, और एट दी एंड carbon और तीन तरफ हाइड्रोजन है तो इसको आप लिखेंगे सी एच थ्री। बहुत अच्छे, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा इस हो जा रहा है ना, मैं छोटा कर लूं खुद को और थोड़ा सा हल्का सा बाद में बड़ा करेंगे हम लोग खुद को, है ना। जैसे जैसे मैं लिखूंगा खुद को छोटा करते जाऊंगा ना। देखो आ, अच्छा, इसको लिखने का एक और तरीका है, चलो काउंट करो कितने carbon है। तो आप बोलेंगे सर एक दो तीन चार, तो चार carbon. अच्छा, काउंट करते हैं सर हाइड्रोजन कितने हैं, तो तीन दो पांच दो सात और तीन दस, सी फोर एच टेन। अब यहां से एक formula निकल के आएगा जो अभी मैं नहीं बताऊंगा, उसको बोलेंगे C N H two N plus two, C N H two N plus two, है ना। ये है मेरा अल्केन्स का formula. कोई भी अल्केन बनाना है तो ये काम हम लोग करेंगे, है ना। पहले आप इतना नोट कर लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा अल्कीन्स बनाने में, फिर अल्काइन्स बनाने में। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लिया होगा। तो सबसे पहले तो मैं इसको इरेज कर देता हूं। जो formula वगैरह मैंने अभी बोला ना, उस formula को अभी रहने दो, वो धीरे धीरे करके खुद सीख जाओगे, है ना। या अभी हो सकता है आगे आ जाए, हम लोग सीख ले उसको। बिना सीखे हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे, बिना छोड़े किसी चीज को हम लोग आगे बढ़ेंगे ही नहीं। फिलहाल हम लोग अल्केन्स बना लिया हमने। अब देखो तो ये अल्कीन्स बनाते हैं। अच्छा, मैं फिर से लिखना चाहूंगा कि मान लिया जाए मुझे बनाना है एक अल्कीन, तो मैं पूछूँगा ना कि कौन सा अल्कीन, या आप पूछेंगे सर कौन सा अल्कीन, तो चलो इस बार बनाना है propene, P R O P E N E, क्या बनाना है? प्रोपीन बनाना है। अच्छा, प्रोपीन को दो पार्ट में तोड़ दो। प्रॉप का मतलब क्या? तीन carbon, और ईन का मतलब क्या? अल्कीन, और अल्कीन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डबल बॉन्ड। तो सबसे पहले तीन carbon बना लीजिए, पहला carbon, दूसरा carbon, तीसरा carbon, किसी दो carbon के बीच में, याद रहे किसी दो carbon के बीच में, हर जगह नहीं, किसी दो carbon के बीच में लगा देंगे डबल बॉन्ड, बस। चाहे तो यहां लगा दो, अच्छा एक दूसरा स्ट्रक्चर मैं बनाऊं तो आप चाहें तो यहां पर भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा दो, एक जगह जितने भी carbon है उसके बीच में कहीं पर भी एक जगह डबल बॉन्ड। सेम रूल अभी अल्काइंस में भी फॉलो होगा, जितने भी carbon है कहीं पे एक ही जगह triple बॉन्ड लगा दो, काम चल जाएगा। चलो ठीक है, या तो ये स्ट्रक्चर या तो ये स्ट्रक्चर, दोनों में से कोई भी कर लो। तो चलो पहले वाला देखते हैं। मैंने बोला था carbon के इर्द गिर्द टोटल चार होने चाहिए, तो देखो पहले वाले carbon पे राइट साइड में दो हैं तो तीन कर दिया, चार कर दिया। बीच वाले का, अच्छा अच्छा एक बात और, एक बात और मैं भूल गया, एक बात और, और ये मैं भूल कैसे रहा हूं, चलो फिर से देखते हैं। तीन carbon था ना, तो तीन carbon के लिए क्या करा, एक carbon लिखा, दो carbon लिखा, तीन carbon लिखा। मैंने बोला कहीं एक जगह डबल बॉन्ड और बाकी हर जगह single बॉन्ड। तो चलो मान लो हम लोग यहां डबल बॉन्ड लगाते हैं तो यहां single बॉन्ड लगाएंगे। अच्छा एक और इसका फॉर्मेट हो सकता है ना कि carbon लिखा, carbon लिखा, carbon लिखा, इन दोनों carbon के बीच में डबल बॉन्ड। तो मैंने बोला एक ही जगह डबल बॉन्ड, बाकी हर जगह single बॉन्ड, चाहे जितने चेन में आगे carbon हो। तो चलो यहां लगा दिया single बॉन्ड, बहुत अच्छे। अब चलो या तो ये स्ट्रक्चर यूज कर लेना या तो ये स्ट्रक्चर यूज कर लेना, क्योंकि अभी हम लोग आगे फंक्शनल ग्रुप लगा नहीं रहे, वरना ये कुछ ना कुछ अलग हमें और रिजल्ट देगा। चलिए, हर carbon के इर्द गिर्द टोटल चार, पहले वाले carbon पे राइट साइड में मेरे पास दो हैं तो दो और लगा दिया, बीच वाले carbon पे लेफ्ट के तरफ दो और राइट के तरफ एक, तीन हो गया तो सिर्फ एक लगा दिया, और थर्ड वाले carbon पे लेफ्ट के तरफ एक, तो दो, तीन और चार लगा दिया। तो इस तरह से हमने आ, सारे बॉन्डिंग्स को कंप्लीट करा। अब क्या करेंगे, इस तरफ आप ऐसे hydrogen, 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 hydrogen और हाइड्रोजन लगा देंगे। या तो मैंने बोला आप ये वाला फॉर्मेट भी ट्राई कर सकते हो। देखो पहले वाले carbon पे राइट साइड में एक था ना, तो इसको मैं फिर से थोड़ा नीचे लिख देता हूं। फिर से देखो ये था ना carbon था और यहाँ single बॉन्ड था, carbon था और यहाँ डबल बॉन्ड था, कुछ ऐसा था। तो देखो पहले वाले carbon पे राइट साइड पे एक बॉन्ड है तो टोटल चार होने चाहिए, तो दूसरा, तीसरा, चौथा। दूसरे वाले carbon पे लेफ्ट साइड पे एक बॉन्ड है और राइट साइड में दो दो बॉन्ड है, टोटल तीन हो गए तो एक बॉन्ड और लगा दिया चार। तीसरे वाले carbon पे इधर लेफ्ट साइड में डबल बॉन्ड है तो टोटल तीन और एक चार, और हर जगह जो जो बॉन्ड बनाया था एक एक हाइड्रोजन वहां पर रिप्रेजेंट कर देंगे। अब देखो बात तो दोनों एक ही है, चाहे पहला वाला देखो चाहे दूसरा वाला देखो, है ना।
मैं थोड़ा और छोटा कर लेता हूँ, बड़ा कर लूँगा खुद को, मैनेज करो, अब सही लग रहा हूँ ना। तो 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 क्या करेंगे, मैं वापस आता हूँ। देखो इस वाले स्ट्रक्चर में मेरे पास था सी एच थ्री, उसके बाद था सी और नीचे वाला एच लिखेंगे, डबल बॉन्ड था और था सी एच टू। अच्छा इस वाले का फॉर्मूला देखो, इस वाले का फॉर्मूला देखो क्या होगा। देखो पहले था सी एच टू, बीच में डबल बॉन्ड, फिर सी, उसके नीचे वाला हाइड्रोजन लिखा और फिर बॉन्ड सी और एच और थ्री। देखो तो इसको अगर हम लोग लिखना चाहें तो टोटल carbon गिनो, सी एक carbon, दो carbon, तीन carbon, ये भी कट रहा है क्या, ये सही है, सी एच थ्री। अच्छा हाइड्रोजन गिनो तो तीन चार और दो छह, सी थ्री एच सिक्स। अच्छा चलो इस वाले carbon पे ये जो हमने फॉर्मेट बनाया है, ये फॉर्मेट इसमें काउंट करके मुझे बताओ कि कितने carbon कितने हाइड्रोजन। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ carbon, तो देखो एक carbon, दो carbon, तीन carbon, तो मैंने सी थ्री लिख दिया। और हाइड्रोजन में काउंट करो तो यहाँ दो हाइड्रोजन, एक तीन हाइड्रोजन, तीन छह hydrogen, C three H six. अरे ये तो जादू हो गया, यहाँ पर भी सी थ्री एच सिक्स आ गया और यहाँ पर भी सी थ्री एच सिक्स आ गया। कहने का ये मतलब है कि हमने डबल बॉन्ड किधर भी लगा दिया। अच्छा एक काम तो मैं कर सकता हूँ ना, शायद मैं खुद को अगर इधर बढ़ा लूं तो अब ठीक है। चलिए तो हमने क्या करा ना फाइनली, मैं खुद को कहीं भी रख सकता हूँ। हमने क्या करा ना फाइनली यहाँ पे कि ये जो सी थ्री एच सिक्स था वही मुझे सी थ्री एच सिक्स यहाँ पर भी दिख रहा है। तो डिफरेंस या सिमिलैरिटी क्या आ जा रहा है कि भैया डबल बॉन्ड किधर भी लगा दो, लेफ्ट में लगाओ, राइट में लगाओ, पहले carbon और दूसरे carbon के बीच में, दूसरे carbon या तीसरे carbon के बीच में, एट द एंड मुझे formula तो एक ही मिल रहा है। हर केस में एट द एंड मुझे formula तो एक ही देखने को मिला ना, सी थ्री एच सिक्स, यही formula मुझे देखने को मिला। अच्छा इससे हम लोग क्या समझेंगे, इससे हम लोग ये समझेंगे कि जितने भी अल्कीन्स हैं उनका एक ही formula है जिनसे उनको रिप्रेजेंट करा जा सकता है। जितने अल्कीन्स हैं सभी के सभी अल्कीन्स को एक ही formula से रिप्रेजेंट करा जा सकता है। और यहां पर वो जो formula होगा वो होगा C N H two N, है ना। इस पे भी मैं आ रहा हूं, अल्काइंस वाला एक बार बता देना तो इस पे भी मैं आऊंगा। ये C N H two N है, है ना। अच्छा ये अल्कीन्स वाला था, अल्केन्स वाला था C N H two N plus two. अच्छा ये है यहाँ पे ना, ये है यहाँ पे, है ना, लेकिन इन्होंने क्या करा हुआ है, अच्छा इसको आगे पढ़ाएंगे। तो हम लोग बात कर रहे थे formula पे, तो आ, ये समझ लीजिए कि ये जो C N H two N का formula है ना, ये सभी के सभी एल्कीन्स के लिए एप्लीकेबल होगा। अच्छा formula है ना, यानी कि एक कैटेगरी के लिए सबके लिए एप्लीकेबल होगा ना।
तो अल्केन्स के लिए जो हमने फॉर्मूला देखा क्या था? C N H two N plus two देखो यहाँ लिखा हुआ है ना C N H two N plus two alkenes के लिए हमने फॉर्मूला देखा C N H two N इसी तरह से हम लोग एल्काइंस के लिए भी फॉर्मूला देखेंगे। पहले आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है? चलो, इसको मैं कर देता हूँ इरेज और अब हम लोग क्या करते हैं अल्काइंस देख लेते हैं और एल्काइंस का भी इसी तरह से हम लोग फॉर्मूला डिराइव करेंगे और एंड में एक बार मैं ना सबको एक साथ लिख दूँगा ताकि अगर कोई कंफ्यूजन रहे तो वो दूर हो जाए। चलिए, हम लोग बात करते हैं यहाँ पे एल्काइंस का। तो फिर से अगर मैं बोलूँ कि मुझे एक अल्काइन बना के दिखाओ, एल्काइन में क्या तो मैं बोलूँ पेंटाइन बना के दिखाओ तो नाम को दो पार्ट में डिवाइड कर लेना ना, पेंट का मतलब टोटल पाँच carbon होंगे और आइन का मतलब कहीं पर एक जगह तो मुझे triple bond carbon carbon के बीच में देखने को मिलेगा। इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाएँगे? इसका स्ट्रक्चर बनाने के लिए पहले तो अपने पाँचों carbon बना लो। तो देखो मैंने पहला carbon बनाया, दूसरा बनाया, तीसरा बनाया, चौथा बनाया, पांचवा बनाया। चलो अब बोलो किस carbon में के बीच में हम लोग triple बॉन्ड रखें? बोलो। अरे बताओ तो किस carbon के बीच में triple बॉन्ड रखें? तीसरे वाले में? दूसरे वाले में? चलो तुम बोल रहे हो तो मैं तीसरे वाले carbon पे लिख रहा हूँ। तो ये रहा मेरा तीसरे वाले carbon पे और चौथे वाले carbon के बीच में डबल बॉन्ड, ठीक है। अब मैंने बताया रूल कि भैया एक जगह जहाँ डबल या ट्रिपल लगा दिया तो बाकी जितने carbon है सब carbon के बीच में single बॉन्ड ही रहेगा। तो देखो मैंने single बॉन्ड लगा दिया। अब गिन के हर carbon को दे दो उसके चार चार बॉन्ड। पहले वाले carbon पे राइट साइड में एक बॉन्ड था तो दूसरा दिया, तीसरा दिया, चौथा दिया। दूसरे वाले carbon पे लेफ्ट साइड पे एक, राइट साइड पे एक, तो दो दो चार हो, सॉरी दो हो गया और ये ऐसे दो चार हो गया। अच्छा तीसरे वाले carbon पे आ जाओ भैया, लेफ्ट के तरफ तीन, राइट के तरफ एक, हो गए टोटल चार, यानी कि कोई झंझट नहीं मेरे यार। चौथे वाले carbon पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, इस carbon के लेफ्ट के तरफ तीन, राइट के तरफ चार, फिर से कोई झंझट नहीं, छोड़ देंगे इसको, है स्टेबल है। पांचवें वाले carbon पे आ जाओ, लेफ्ट के तरफ एक था तो दूसरा लगा दिया, तीसरा लगा दिया और चौथा लगा दिया। इसको मैं फिर से बना देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। लेफ्ट के तरफ एक था तो नीचे एक लगा दिया, एक लगा दिया, एक लगा दिया। अब क्या करेंगे, हर जगह ये जो बॉन्ड नया नया बनाया था ना, एक एक बना देंगे इसमें हम लोग हाइड्रोजन, ठीक है। अच्छा इसको फाइनली हम लोग देखो ये वाला हिस्सा हो गया मेरा सी एच थ्री, इसके बाद हमें दिख रहा है carbon और उस पर दो हाइड्रोजन सी एच टू, उसके बाद सिर्फ carbon दिख रहा है, उसके बाद triple बॉन्ड दिखा, सिर्फ carbon दिखा, और एट द एंड मुझे दिखा यहाँ पे सी एच थ्री। लिखने का यह भी तरीका है। अच्छा एक और तरीका है शॉर्ट में, गिनो carbon एक दो तीन चार पांच, तो मैंने सी के साथ लिख दिया पांच, गिनो हाइड्रोजन तीन दो पांच, पांच और तीन आठ।
इसको ऐसे लिखो C5, नीचे लिखो H8। अच्छा, ये किस फार्मूला में पुट हो रहा है, तो लिखेंगे C N H two N minus two वाले फार्मूला में ये पुट हो जा रहा है। C N H two N minus two वाले फार्मूला में ये पुट हो गया। कैसे भैया, तो चलो ट्राई करते हैं। मैं, मेरे पास carbon कितना था, पांच, तो एन के बदले आप रख देंगे पांच। तो चलो मैंने सी एन के बदले रखा पांच और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के लिए क्या था टू एन माइनस टू, तो एन के बदले रखा पांच, टू इंटू पांच माइनस दो यानी कि दस माइनस दो is equals to eight. H के बदले क्या लिख, एच में क्या लिख दिया एट। चलो इसका एक और सिंपल, मैं मिटा रहा हूं, पहले इसको क्लीन करके आप लिख लीजिए, मैं मिटा रहा हूं। इसी फार्मूला पे चलो अब हम लोग आते हैं, फिर अल्केन अल्कीन अल्काइन के तीनों फार्मूला पे आके उसको भी क्लियर करेंगे। चलो मान लिया जाए मेरे पास carbon यहां पर टोटल छह था और मुझे क्या करना है, मुझे इस फार्मूला में पुट करके, इस स्टैंडर्ड फॉर्म में पुट करके फार्मूला बनाना है। तो जो carbon का नंबर होता है वही मेरा एन होता है, यानी कि एन यहां पर सिक्स है। अच्छा, तो हमने carbon के साथ लिख दिया सी एन था यानी कि सी सिक्स। अच्छा, हाइड्रोजन लगाने का फार्मूला क्या होता है, टू एन माइनस टू, यानी कि two into six minus two, six two ज़ा twelve minus two, it means ten. तो क्या लिखेंगे, सी सिक्स एच टेन लिखेंगे। पहले आप इसको क्लियर कीजिए, है ना। अब हम लोग एक अल्केन, एक अल्काइन, अल्कीन और एक अल्काइन, इन तीनों पे हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि पूरे चैप्टर में ये तुम्हें फार्मूला और ऐसा वैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। तो मैं चाहता हूं बाद में किसी तरह का कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे। मैं खुद को यहां वापस लेके आ जाऊं। चलो ठीक है, शुरू करते हैं फिर। पहले मैं बनाऊंगा तुम्हें, पहले फार्मूला लिखवाता हूं ना। अल्केन्स का फार्मूला होता है C N H two N plus two, ठीक है। अल्कीन्स का फार्मूला होगा C N H two N. इसी तरह से अल्काइंस का फार्मूला हो जाएगा C N H two N minus two. Clear है? अब देखो इसमें करेंगे क्या, एक एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान लो मैं तुम्हें बोलूं कि भैया मुझे तुम हम फार्मूला बताओ, राइट फार्मूला फॉर, फार्मूला बताओ फॉर, uh, मैं बोलूंगा हेक्सेन, हेक्सेन, ठीक है। तो मैंने अभी एक चार्ट बनाया था जिसमें बोला था एक carbon के लिए मेथ यूज करेंगे, दो के लिए एथ, तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, सिक्स के लिए हेक्स और सात के लिए हेप्ट। तो हेक्स है, हेक्स का मतलब टोटल छह carbon, और एन है तो एन आता है अल्केन्स यहां से, तो फार्मूला यूज करते हैं क्या, C N H two N plus two. तो सी सिक्स है यानी कि एन जो मेरा था छह था, तो हम लोग हाइड्रोजन का फार्मूला में पुट करेंगे टू एन प्लस टू, यानी कि two into six plus two, six two ज़ा ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, यानी कि फार्मूला क्या हो जाएगा सी सिक्स एच फोर्टीन। तो ये हमने हेक्सेन बनाना सीख लिया। अच्छा चलो एक और मैं तुम्हें फार्मूला लिखने के लिए देता हूं। मान लिया जाए मुझे ब्यूटीन बनाना है, ब्यूटीन का फार्मूला लिखना है, ब्यूटीन का फार्मूला। तो सबसे पहले देखो कि ईन था ना, ईन यानी कि अल्कीन, और अल्कीन के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, C N H two N. अच्छा ब्यूट का मतलब हमारे पास carbon जो होगा वो चार होगा, <coughs> सॉरी, जो carbon का नंबर होता है ना वही मेरे लिए मेरा एन होगा। तो फार्मूला में लिखेंगे सी एन यानी कि सी फोर और एच टू एन यानी कि फोर टू जा टू यानी कि एट। अच्छा एक और काम करते हैं, मैंने अगर तुम्हें बोला कि मुझे भैया तुम फार्मूला बताओ हेक्साइन का, हेक्साइन का या हेप्टाइन कर लो, एक हेक्स का देख चुके हैं, हेप्टाइन का बता दो मुझे फार्मूला, तो मैं लिखूंगा हेप्टाइन। अच्छा लास्ट में आइन आ गया यानी कि ये एक अल्काइन है, आइन आ गया यानी कि अल्काइन है, और हेप्ट का मतलब जो carbon है मेरा सात है, तो जो carbon का नंबर होता है वही मेरा एन होता है। और अल्काइन के लिए जो फार्मूला यूज करते हैं वो होता है C N H two N minus two. तो चलो carbon के लिए लिख दिया सात, तो हाइड्रोजन के लिए फार्मूला क्या था, two into N minus two. देखो टू इंटू एन था सात माइनस टू, सेवन टू जा फोर्टीन में से दो गया तो बारह, तो सी सेवन एच ट्वेल्व। इस तरह से आप अगर बस ये पता है कि meth eth prop but pent hex कितने carbon को रिप्रेजेंट करता है, तो कोई भी फार्मूला इससे बना सकते हो। अगर मैं बोलूं प्रो, प्रोपेन का फार्मूला बता दो, तो क्या करोगे, प्रोपेन में देखोगे प्रॉप एन, एन का मतलब अल्केन, फार्मूला क्या लगेगा, अल्केन्स वाला C N H two N plus two. Prop में मेथ इथ प्रॉप तीन carbon, तो सी फोर और हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, two into four eight plus two ten, यानी कि सी फोर एच टेन होगा आपका अल्केन्स का फार्मूला। तो अभी थोड़ा सा इनिशियल स्टेज में बहुत से बच्चों को मुश्किल होगा, लेकिन धीरे धीरे करके ये फ्लुएंसी जैसा मैं आपको बता रहा हूं वैसे तुम्हारा भी आ जाएगा, इसके लिए टेंशन नहीं लेना है, बस समझना ये होगा हमें। आधे घंटे का ये वीडियो रखना है, लंबा हो जाएगा तो तुम लोग बोर हो जाओगे, लेकिन फिर भी थोड़ा और देख लेते हैं, बस हल्का सा ये वाला टेबल 12.1 खत्म करके इस वीडियो को हम लोग यहीं एंड कर देंगे। तो ये हमने अभी तक अल्केन, अल्कीन, अल्काइन का फार्मूला बनाना सीख लिया है ना। अगर मुझे कोई भी बोल दे कि हेप्टीन का फार्मूला बता क्या होता है, तो बस यही मुझे याद करना होगा, C N H two N plus two, C N H two N, C N H two N minus two, मेरा काम हो जाएगा समाप्त। ठीक है, चलिए अब हम लोग इस कैटेगरी से बाहर आ जाते हैं, और मैं बार बार बताऊंगा कि सोच लो क्लास इलेवेंथ में जाओगे ना Organic chemistry पढ़ना है, और जितना अभी Organic chemistry पढ़ रहे हो इतना तो कुछ भी नहीं है यार। अभी इलेवेंथ में जाओगे तो क्लास इलेवेंथ में दो चैप्टर हैं Organic chemistry के, और क्लास ट्वेल्थ में तो पाँच पाँच छः छः चैप्टर है, है ना। तो अगर गलती से भी फ्यूचर में किसी के फोर्स से या खुद के एम से एफर्ट लगा के साइंस लेने जा रहे हो तो ये चैप्टर तो माई बाप निकलेगा सभी का, याद रहे। इसको हाथ जोड़ के एकदम नमन करके स्वीकार कर लो कि भैया इतना तो करना ही है, वरना इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाके बच्चों को ऑर्गेनिक समझ में आता ही नहीं। इसलिए ये बेसिक्स जितना है ना, ये बेसिक्स मुझे तो लगता है कि ऐसे क्लास इलेवेंथ या ट्वेल्थ वाले बच्चे जिनको ऑर्गेनिक शुरू करना है पढ़ने के लिए, तो वो भी ये वीडियो देख ले तो मुझे लगता है थोड़ा सा हेल्प उनको भी हो जाएगा। चलो आओ देखते हैं ना, अल्कोहल्स का बात करते हैं। अब याद रहे यहां से alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid और ईथर, ये जो है ना इनको हम लोग फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं। इनको हम लोग फंक्शनल ग्रुप बोलेंगे। मैं साइड में कहीं लिख देता हूं, ये हमारे हैं फंक्शनल, फंक्शनल ग्रुप। ये भी आगे जाके पढ़ना है, बस इतना याद रहे। अल्कोहल में आपको OH ग्रुप लगाना है, एल्डिहाइड में CHO ग्रुप लगाना है, कीटोन में C double bond O, carboxylic acid में C, आ, डबल ओ एच और ईथर में ये। तो, आ, बस इसको मैं इस साइड वाले को मैं मिटा रहा हूं और एक एक सबका फॉर्म हम लोग देख लेते हैं। हालांकि ये आप नहीं भी समझेंगे, नहीं समझ में आएगा ये आने वाला पांच मिनट का लेक्चर, तो इससे हमारे चैप्टर में आगे कोई इम्प्लीमेंट, इफेक्ट नहीं होगा। अगर सी-, समझ में आता है तो ठीक है, वरना कोई दिक्कत नहीं है। चलो एक एक करके हम लोग देख लेते हैं। मुझे मान लो बनाना है अल्कोहल, तो अल्कोहल में क्या लगेगा, एंड में मुझे OH ऐड कर देना होगा। अल्कोहल में एंड में OH और नाम में भी ऑल लगेगा। तो अगर मुझे किसी ने बोला कि मुझे ब्यूटेनॉल बना के दिखाओ, और एक मुद्दा और, हर जगह यहां से लेके यहां तक कभी भी Carbon और Carbon के बीच में आप डबल बॉन्ड नहीं लगाना इनिशियल स्टेज पे, क्योंकि यहां पर हर जगह हम लोग अल्केन्स का ही बनाने का फॉर्मूला देख लेते हैं। तो अल्कोहल बनाना है मुझे, अल्कोहल में क्या बनाना है, ब्यूटेनॉल बनाना है। भैया ब्यूट का मतलब क्या, ब्यूट का मतलब क्या, ब्यूट का मतलब हो गया मेरा चार Carbon, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले चार Carbon बना लेते हैं, एक दो तीन चार, और ऑल का मतलब अल्कोहल होगा, ब्यूटेनॉल का मतलब अल्कोहल का ऑल आया। अब अल्कोहल के लिए हम लोग लिखते हैं OH, तो क्या करेंगे, एंड वाले Carbon पे लगा देंगे OH, काम खत्म। बाकी गिन गिन के भर भर के हाइड्रोजन लगा दो, और जब तक कहा ना जाए कि ये ब्यूटेनॉल जो है अल्केन अल्कीन अल्काइन है, जब तक एंड में कुछ रिप्रेजेंट ना करा जाए, मैं उस डेप्थ में नहीं जाना चाहूंगा जहां पर एंड में लिखा होगा one ene two ane four yne, तब तक जब तक नहीं लिखा रहा है सिंपल रहे, ब्यूटेनॉल रहे, मिथ-, अ, प्रोपेनॉल रहे, पेंटेनॉल रहे, हेक्सेनॉल रहे, हेप्टेनॉल रहे, कुछ नहीं, हर Carbon के बीच में गिन के single single बॉन्ड लगा दो और गिन के हाइड्रोजन लगा दो, है ना। तो देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, और इसको एज इट इज छोड़ दो।
अच्छा, हाइड्रोजन लगाने के बाद अगर इसको शॉर्ट एंड सिंपल वे में लिखना चाहो तो पहले था सी एच थ्री, उसके बाद सी एच टू, उसके बाद सी एच टू, उसके बाद था सी एच टू, उसके बाद था ओ एच। चलो शॉर्ट फॉर्म में और लिखना चाहो, carbon लिखो एक दो तीन चार, चार carbon, हाइड्रोजन लिखा तीन दो पांच दो सात दो नौ, नौ हाइड्रोजन और एंड में ओ एच। यानी कि ये जो मेरा C four H nine O H था, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ब्यूटेनॉल। तो ये हमने अल्कोहल बनाना सीखा। अच्छा, इसी तरह से देखो तीसरा मेरा एल्डिहाइड है, तो चलो हम लोग एल्डिहाइड भी बनाना सीख लेते हैं। एल्डिहाइड, इसके लिए क्या करेंगे हम लोग अल नाम यूज करेंगे, अल। अगर मुझे कोई बोले, चलो ब्यूटेन का ही, अगर मुझे बोला जाए कि बताओ ब्यूटेनल क्या होता है, उसके बारे में जो जो जानते हो सब बताओ, तो सबसे पहले देखना होगा कि भैया ब्यूटेनल में एंड में अल लग रहा है, अल्डिहाइड वाला अल लग रहा है, यानी कि ये ब्यूटेनल क्या है, एक एल्डिहाइड ग्रुप कंटेन कर रहा है। अच्छा, ब्यूट का मतलब मैंने बता दिया चार carbon है, तो C इक्वल्स टू फोर लिख दिया, और अल है यानी कि एल्डिहाइड। अब जैसे अल्कोहल का ग्रुप के लिए OH रिप्रेजेंट करता था ना, एल्डिहाइड के ग्रुप के लिए देखो सी एच ओ रिप्रेजेंट होता है, इसका रिप्रेजेंटेशन होता है सी एच ओ। मैं इसको लिख दे रहा हूं, बाद में मिटा दूंगा, सी एच ओ। इसका और खुल के जाओ ना तो देखो ये carbon होता है, आ, एक तरफ हाइड्रोजन होता है, एक तरफ डबल बॉन्ड होता है। तो इतना ना लिख के सिंपली मैं सी एच ओ लिख दे रहा हूं ताकि किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। ठीक है, चार carbon है तो पहला carbon, दूसरा carbon, तीसरा carbon, चौथा carbon. अब होता क्या है इसमें ना कि देखो सी एच ओ एंड वाले carbon पे लगेगा, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको सी लगा दिया, डबल बॉन्ड ओ लगा दिया और इधर लगा दिया एच, तो सी एच ओ हो गया। अच्छा, गिन गिन के लगा दो carbon carbon के बीच में आप हर जगह single बॉन्ड, देखो एक दो तीन और बीच ये वाला चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार हो गया। लिख दो अब हाइड्रोजन लगा के C H three, C H two, C H two और सी एच ओ। और शॉर्ट में लिखना चाहो तो carbon गिनो एक दो तीन चार, तो टोटल चार carbon, हाइड्रोजन गिनो तीन दो पांच दो सात, या तो इसको नहीं ऐसे मत लिखो, इसको ऐसे मत लिखो, ठीक है, इसको इसी फॉर्म पे रहने दो, क्योंकि इससे आगे अगर मुझे बताना होगा तो फिर आपको समझ में आना बंद हो जाएगा, इसको यही रोकते हैं, ठीक है। बस एक बात और मैं एक्स्ट्रा बता दूं कि ये एल्डिहाइड जो लगता है हमेशा चेन के एंड में लगता है, चेन के एंड में एल्डिहाइड का ग्रुप लगता है, जो कीटोन रहता है चेन के मिडिल में रहता है। अब ये कार्बोक्सिलिक एसिड और ईथर को करना कोई समझदारी वाला बात है नहीं। याद रहे इस टॉपिक से अगर कुछ बच्चों को घबराहट हो रही हो तो बस इतना समझेंगे कि भैया ये जो ऊपर वाला काम है ना, अल्केन का, अल्कीन का, अल्काइन का, इतना समझ लो, ये इधर वाला समझो मत समझो, उससे कोई फर्क तुम्हें नहीं पड़ने वाला है, बहुत कम काम आएगा। अगर कहीं आएगा तो मैं उसके अकॉर्डिंगली एक्सप्लेन भी कर दूंगा। इस तरह से आज का वीडियो बहुत लंबा होने वाला है, हो चुका है, तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं। इसके बाद अगले वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे सैचुरेटेड कंपाउंड्स।